Daily, weekly और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। 4 December 2021 को साल का आखिरी ग्रहण लगने वाला है, सूर्य ग्रहण। सुबह के 11 बजे के आसपास से लेकर शाम के 3 बजे तक, दोपहर के 3 बजे तक ये ग्रहण रहेगा। जैसा कि मैंने कुछ राशि परिवर्तन की पिछली वीडियोस में बताया था कि दो ग्रहण एक आसपास लग रहे हैं, दो ग्रहण, एक लगा था अभी 19 नवंबर के आसपास, 18-19 नवंबर के आसपास चंद्र ग्रहण, और अब लग रहा है सूर्य ग्रहण। शास्त्र कहते हैं कि जब भी दो ग्रहण एक महीने के अंदर लगते हैं तो उसका प्रभाव अच्छा नहीं होता। शास्त्रों में लिखा है कि यद्योक मास ग्रहणम भवेच्च राशि सूर्ययो राजयुद्धम तदा गेयम क्षयम याति वसुंधरा। यानी कि एक महीने में चंद्रमा और सूर्य दोनों ग्रहण अगर लगते हैं, एक महीना मतलब 30 दिन के अंदर, तो युद्ध के हालात बनते हैं। जो असामाजिक तत्व होते हैं वो काफी उपद्रव मचाते हैं, पाप में वृद्धि होती है, सज्जनों को पीड़ा होती है। <clears throat> तो जब दो ग्रहण आसपास लगते हैं तो उसका प्रभाव अच्छा नहीं होता। जैसा कि मैंने बताया, एक ग्रहण 19 के आसपास लगा था, नवंबर 19 नवंबर के आसपास, और अब 4 को लग रहा है। चंद्र ग्रहण में जहां चंद्र का इन्वॉल्वमेंट होता है, <clears throat> नाम से ही पता चलता है, वहीं सूर्य ग्रहण में सूर्य का इन्वॉल्वमेंट होता है। लेकिन फिर भी सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण, दोनों ही इन्वॉल्व होते हैं, सूर्य और चंद्रमा, क्योंकि एक या तो ये अमावस को होगा या पूर्णिमा को, <clears throat> और अमावस और पूर्णिमा दोनों सूर्य और चंद्र से ही बनती है। तो देखते हैं कि क्या प्रभाव रहेगा इस सूर्य ग्रहण का देश पर, दुनिया पर, कोरोना वायरस पर और व्यक्तिगत जिंदगी पर। पहले भारत की बात कर लेते हैं। जैसा मैंने मंगल राशि परिवर्तन की वीडियो में बताया था, युद्ध और युद्ध जैसे हालात बनेंगे। अब क्योंकि यह ग्रहण भारत के सातवें घर में हो रहा है, मैं हर बार बताता हूं, भारत की बात करते हैं तो वृषभ लग्न की कुंडली, taurus लग्न की कुंडली देखते हैं। भारत के लग्न की कुंडली में सातवें घर में ग्रहण पड़ रहा है। बुध, सूर्य, चंद्रमा, केतु, चार घर, चार ग्रह होंगे सातवें घर में।
राहु केतु का प्रभाव रहेगा क्योंकि ग्रहण का समय है, अमावस्या के आसपास का समय होगा। हर चीज़ यही बता रही है कि आने वाला समय बहुत क्रिटिकल है, संवेदनशील है, युद्ध जैसे हालात बनेंगे, आतंकवादी गतिविधियां बढ़ेंगी। आप यह देखेंगे कि आने वाले कुछ समय में बार बार हमारे सेनाओं द्वारा, हमारी साहसी सेनाओं द्वारा किए गए ऑपरेशंस की जानकारी हमें मिलेगी। अभी भले ही हमें प्रत्यक्ष रूप से नहीं दिख रहा, नहीं पता चल रहा, लेकिन यह ग्रहण यही बता रहा है कि हमारी सेनाएं गुप्त रूप से बहुत एक्टिव हैं, बहुत प्रयास कर रहे हैं। कई ऑपरेशन एक्टिव हैं जो असामाजिक तत्वों के लिए या कहिए उनको हटाने के लिए चल रहे हैं। सीमा पार से कई ऐसी गतिविधियां होंगी जो हमें प्रोवोक करने के लिए की जाएंगी, तंग करने के लिए की जाएंगी, भले ही वो सीज फायर का उल्लंघन हो या कुछ और। बॉर्डर के आसपास के एरिया में डिस्प्यूट्स होंगे। जैसा मैं बता रहा हूं बहुत समय से कि ये आने वाला समय बहुत संवेदनशील है। आप देखेंगे भारत के लिए भी और इंटरनेशनल लेवल पर भी कहीं ना कहीं युद्ध जैसे हालात बन सकते हैं। भारत की बढ़ती ताकत को लेकर कई ऐसे देश हैं जो ये सहन नहीं कर पा रहे कि भारत आगे जा रहा है, तो भारत की छवि धूमिल हो सकती है, करने की कोशिश की जा सकती है, हो नहीं पाएगी लेकिन करने की कोशिश होगी। क्योंकि सूर्य यहाँ बैठे हैं इसलिए कोई कितना भी प्रयास कर ले भारत की छवि को धूमिल नहीं कर पाएगा। बहुत एग्रेसिव स्टैंड हमारे देश द्वारा भी लिया जाएगा यदि कोई ऐसा कुछ करता है तो। अब कोरोना की बात कर लेते हैं। अप्रैल 2021 में शायद मैं एकमात्र ज्योतिष था जिसने बताया था कि कोरोना के केसेस बढ़ेंगे, उछाल आएगी, क्योंकि कई लोगों ने यह बताया था कि क्योंकि बृहस्पति का राशि परिवर्तन हो रहा है तो सब अच्छा हो जाएगा। इसके विपरीत मैंने बताया था कि कोरोना के केसेस बढ़ेंगे। वीडियो की लिंक आई बटन पे डाल दूंगा, देख लीजिएगा कि किस तरह से मैंने विश्लेषण करके बताया था कि कोरोना के केसेस बढ़ सकते हैं। अब बात करते हैं इस ग्रहण की। जैसा मैं बार बार इस चीज़ पर फोकस कर रहा हूं, बता रहा हूं कि दो ग्रहण आसपास लग रहे हैं, एक लग चुका है, एक लगने वाला है। तो कोरोना कोरोना वायरस के लिए भी एक संवेदनशील समय रहेगा आने वाला एक डेढ़ महीना। पिछली वीडियो में मैंने बताया था शुक्र के राशि परिवर्तन में शायद कि अभी कोरोना को सीरियसली लेना हम बंद कर देंगे, कई लोग बंद कर देंगे, कई लोगों ने कर भी दिया होगा।
लेकिन यह उसके लिए अच्छा समय नहीं है। अभी भी हम इसको ईजीली नहीं ले सकते, क्योंकि जैसा मैंने बताया था कि बहुत संवेदनशील समय है और अब आने वाला समय यानी कि एक डेढ़ महीना, दो महीना और संवेदनशील रहने वाला है। देखते हैं क्या हो सकता है। भारत के लग्न के स्वामी आठवें घर में हैं, कुछ दिनों में ही राशि परिवर्तन कर लेंगे, लेकिन जब ग्रहण होगा तो आठवें घर में ही होंगे। साफ बता रहा है इन्फेक्शंस या कहिए इन्फेक्शन का रेट थोड़ा ऊपर जाएगा। लेकिन उससे चिंताजनक बात यह दिख रही है कि अमावस्या है, केतु है यहाँ पर, चंद्रमा है, सूर्य है, और क्योंकि ग्रहण के आसपास का ग्रहण ही होगा आसपास का क्या, तो क्योंकि ये सब सातवें घर में हो रहा है तो मुझे यह लग रहा है कि बहुत संभावित है कि कोई नया वेरिएंट आ सकता है कोरोना का जो घातक होगा। और क्योंकि सातवें घर में है ये ग्रहण, राहु का प्रभाव होगा, बहुत संभावित है कि जो वेरिएंट आएगा वो देश के बाहर से आएगा, यानी कि बाहर के देशों से कोई वेरिएंट आ सकता है जो हमारे देश के वायरस के साथ मिलकर कुछ नया वेरिएंट बना सकता है जो थोड़ा घातक हो सकता है। तो इसके लिए हमें बहुत सावधानी बरतनी होगी। स्पेशली हमारे देश की सरकार को देखना पड़ेगा कि बाहर से जो भी चीज़ आ रही है, लोग आ रहे हैं, उनकी स्क्रीनिंग बहुत अच्छी तरह से होनी चाहिए। अपने प्रोटोकॉल्स, मेजर्स जो भी हमारे सरकार द्वारा लिए जाते हैं उसको और टाइट करना पड़ेगा, वरना जैसे मैंने बताया कि बाहर से कोई नया वेरिएंट आ सकता है जो हमारे देश के वेरिएंट के साथ थोड़ा रिएक्ट करके और घातक हो सकता है। पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि साउथ ईस्ट इंडिया में केसेस बढ़ेंगे और आपने देखा भी होगा कैसे उस पार्ट में केसेस थोड़े बढ़े हैं। अब यह लग रहा है कि भारत के दक्षिणी हिस्से में केसेस अचानक से बढ़ सकते हैं। अब देखिए कैसे कि दक्षिणी हिस्सा क्या है। भारत को तीन पार्ट्स में बांट दीजिए, कश्मीर से लेकर मध्य प्रदेश तक उत्तरी भाग, मध्य प्रदेश से महाराष्ट्र के शुरुआत तक मध्य भाग और उसके नीचे का सारा दक्षिणी। तो जो मध्य प्रदेश के नीचे के सारे स्टेट्स हैं, महाराष्ट्र से लेकर, महाराष्ट्र की शुरुआत से लेकर, समझ लीजिए कि वहाँ पे बहुत सारे केसेस आ सकते हैं अचानक से। तो जो दक्षिणी हिस्सा है भारत का, वहाँ पे थोड़ा सावधानी बरतनी होगी। अब प्राकृतिक आपदा की बात कर लेते हैं। ग्रहण प्राकृतिक आपदा के बारे में भी जानकारी देते हैं। यदि आप मेरी राशि परिवर्तन आदि की वीडियोस रेगुलरली देखते हैं तो आपने देखा होगा मैंने कई बार प्राकृतिक आपदा के बारे में बताया था और कई चीज़ें सच भी हुई हैं, भूकंप से रिलेटेड हो या बाढ़ से रिलेटेड।
जब बृहस्पति मई में वक्री हुए थे तब भी मैंने बताया था बाढ़ जैसे हालात बनेंगे, और जहाँ पे बताया था वही हुआ था। एक बार भूकंप के बारे में भी बताया था मैंने सूर्य राशि परिवर्तन में, मंगल राशि परिवर्तन में। रिसेंटली भी एक जब फ्लड्स आए थे उसके बारे में भी बताया था मैंने। तो अब क्योंकि <clears throat> ये ग्रहण फिर से हो रहा है और दो ग्रहण जैसे मैंने बताया कि आसपास हो रहे हैं, तो प्राकृतिक आपदा की संभावनाएं भी बढ़ रही हैं, क्योंकि सातवें घर में ग्रहण हो रहा है, लग्न पर पूरा प्रभाव रहेगा, लग्न के स्वामी आठवें घर में होंगे, अच्छा नहीं है ये। कुछ दिनों में मंगल भी आ जाएंगे सातवें घर में और ग्रहण के आसपास ही होगा, कुछ दो तीन दिन बाद ही हो जाएगा ये। इतने सारे ग्रह जब स्थिर राशि में होते हैं तो ये अच्छा नहीं होता, प्राकृतिक आपदाएं आ सकती हैं और बहुत संभावना होती है भूकंप की। भूकंप की बहुत संभावनाएं होती हैं इस समय में, ग्रहण के आसपास के समय में। तो आने वाले दिन में हम देख सकते हैं कोई प्राकृतिक आपदा आ सकती है, बहुत ज़्यादा संभावना है कि भूकंप की आ सकती है। कहाँ होगा ये देख लेते हैं। मेरे हिसाब से भारत के उत्तरी हिस्से में, नॉर्थ वेस्ट पार्ट में भी हो सकता है ये, और भारत के दक्षिणी हिस्से में कहीं पे प्राकृतिक आपदा आ सकती है। अब बात कर लेते हैं बारह लग्न या बारह राशियों के बारे में। ये राशिफल लग्न पे आधारित होगा, लेकिन आप अपनी राशि से भी इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं क्योंकि सामान्य विश्लेषण होगा। मेष से शुरुआत करते हैं। आपके लिए ग्रहण आठवें घर में हो रहा है, इसलिए बहुत अच्छा नहीं रहेगा। स्पेशली आपकी सेहत को लेकर, मानसिक सेहत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक दिख रही है। शारीरिक सेहत भी अफेक्ट करेगी, लेकिन मानसिक सेहत ज़्यादा तकलीफदायक रहेगी। सूर्य का यहाँ पर होना, जो आपके पांचवें घर के स्वामी है, साफ बता रहा है कि आपकी मानसिक सेहत बिगड़ेगी, आपके बच्चों की सेहत भी बिगड़ सकती है, बच्चों के साथ वाद विवाद हो सकते हैं। तीसरे भाव के स्वामी का यहाँ आना बता रहा है कि भाई बहन के साथ भी वाद विवाद हो सकते हैं। प्रॉपर्टी को लेकर बहुत संभावना है वाद विवाद होगा। कुछ दिनों के लिए यात्रा से बचें। कोई लीगल कार्यवाही अगर चल रही थी तो उसमें थोड़ा अनिश्चितता आ सकती है कुछ समय के लिए। आपको अगले एक महीने तक अपनी मानसिक सेहत का ज़्यादा ध्यान देना है। ज़्यादा तनाव मत लीजिएगा, वरना आपकी सेहत बहुत बिगड़ सकती है। ओवरऑल सेहत की बात करें तो कोई इन्फेक्शन तंग कर सकता है, ब्लड रिलेटेड डिसऑर्डर्स हो सकते हैं, पाइल्स की प्रॉब्लम है तो दिक्कत थोड़ी बढ़ सकती है। अब चलते हैं वृषभ की तरफ। आपके लिए ग्रहण सातवें घर में हो रहा है। सबसे पहले यही बता रहा है कि शादीशुदा जिंदगी में तनाव आ सकता है, काफ़ी अप्स एंड डाउन्स आएंगे शादीशुदा जिंदगी में, बहुत वाद विवाद होंगे। जिनकी शादीशुदा जिंदगी में ऑलरेडी प्रॉब्लम चल रही थी, डाइवोर्स तक, तलाक तक बात पहुंच सकती है।
रिलेशनशिप के लिए आने वाला एक डेढ़ महीना तनावपूर्ण रहेगा। धैर्य रखेंगे तो काफ़ी चीज़ें सुधर सकती हैं। चीज़ों को संयमित करने की कोशिश कीजिएगा तो रिलेशनशिप बच सकता है। आपके लाइफ पार्टनर की सेहत भी थोड़ी बिगड़ सकती है। घर में भी थोड़ा तनाव का माहौल रहेगा, क्योंकि यह ग्रहण आपके लग्न को डायरेक्टली प्रभाव कर रहा है, क्योंकि सातवें घर में हो रहा है आपसे, आपके लग्न से। सारे ग्रह लग्न को ही देखेंगे, इसलिए आपके ऊपर इसका प्रभाव ज़्यादा रहेगा। मानसिक तनाव की प्रॉब्लम भी रहेगी। चंद्रमा सूर्य दोनों ही यहीं पर होंगे, क्योंकि तीसरे घर के स्वामी है चंद्रमा। बिजनेस में शायद उछाल आ जाए, लेकिन भाई बहन से संबंध बिगड़ेंगे, घर में तनाव रहेगा, तो आपको थोड़ा ज़्यादा ध्यान रखना है। आपके लिए थोड़ा नेगेटिव हो सकता है। सेहत की बात करें तो हार्मोनल प्रॉब्लम, किडनी से संबंधित प्रॉब्लम, पुरुषों में प्रोस्टेट की प्रॉब्लम अगर ऑलरेडी है और महिलाओं में यूट्रस की प्रॉब्लम चल रही है तो थोड़ी प्रॉब्लम बढ़ सकती है। अब चलते हैं मिथुन की तरफ। आपके लिए ग्रहण छठे घर में हो रहा है, मिला जुला प्रभाव रहेगा। एक तो लग्न के स्वामी खुद यहाँ पर होंगे, रोग रिपु ऋण का स्थान है, साफ बता रहा है कि सेहत बिगड़ेगी, बातों में कड़वाहट आएगी, आपके वाणी कड़वी हो जाएगी, मिसकम्युनिकेशन का शिकार होंगे। अपनी बातों के कारण कई दुश्मन अपने आप बढ़ा लेंगे, लेकिन साहस आप में पूर्ण रहेगा। कई साहसपूर्ण निर्णय भी ले पाएंगे। घर में थोड़ा तनाव का माहौल रह सकता है। घर में दरिद्रता, बीमारी निवास कर सकती है। घर वालों से कुछ झगड़े भी हो सकते हैं, छोटी-छोटी बातों पर झगड़े होंगे। लेकिन इस ग्रहण का कुछ पॉजिटिव इफेक्ट भी हो सकता है, क्योंकि जब कोई नेगेटिव योग एक नेगेटिव जगह पे ही बनता है तो ये समझ लीजिए कि नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाता है। इसलिए अचानक से आपको कोई अच्छा प्रभाव भी दिख सकता है। कोई आपकी अदालती कार्रवाई चल रही थी, कोई और चीज़ जो बहुत समय से अटक रही थी वो अचानक से पूर्ण हो सकती है, उससे रिलेटेड कोई पॉजिटिव न्यूज़ मिल सकती है। आपका कोई बहुत समय से काम अटक रहा था वह भी अचानक से बन सकता है। कोई ऐसी रुकावट जैसे मैंने बताया जो हट ही नहीं रही थी वो भी हट सकती है। तो मिला जुला प्रभाव रहेगा आपके लिए। सेहत की बात करें तो डाइजेस्टिव डिसऑर्डर, पेट से संबंधित प्रॉब्लम और जिनको डायबिटीज़ है काफ़ी खास ध्यान देने की ज़रूरत है। चलते हैं कर्क की तरफ। आपके लिए ग्रहण पांचवें घर में हो रहा है, क्योंकि आपके लग्न के स्वामी खुद ग्रहण में ही इन्वॉल्व होंगे एक तरह से। भले ही सूर्य ग्रहण हो लेकिन चंद्रमा अमावस्या योग बनाकर सूर्य के साथ ही होंगे, इसलिए ग्रहण का पूरा प्रभाव आपके लग्न के स्वामी यानी कि चंद्रमा पर रहेगा। और क्योंकि पांचवें घर में हो रहा है, मानसिक तौर पर तनाव में रहेंगे, बहुत अलग-अलग से विचार आएंगे, नेगेटिव थॉट्स आएंगे, नेगेटिविटी कुछ दिन के लिए आपको घेर लेगी।
रिलेशनशिप पर भी इसका बुरा प्रभाव पड़ सकता है, रोमांटिक लाइफ पर भी इसका असर दिख सकता है। थोड़ी बहुत अनिश्चितता कार्य क्षेत्र में भी आएगी, क्योंकि दसवें घर के दसवें घर से अष्टम स्थान में जा रहे हैं। जॉब चेंज करने के बारे में सोच रहे थे तो बहुत सोच समझ के कीजिएगा, शायद कोई बहुत लुभावना जॉब ऑफर आ जाए जो बहुत अच्छा लग रहा हो इस समय पे, लेकिन आगे जाकर आपको थोड़ा प्रॉब्लम वो दे सकता है। आपके अपने बच्चों से संबंध बिगड़ सकते हैं। आपके माता जी की सेहत भी थोड़ी बिगड़ सकती है, मानसिक सेहत। अगर शेयर मार्केट आदि में काम करते हैं, पैसा लगाते हैं, अगले दो ढाई हफ्ते तक बिल्कुल भी रिस्क मत लीजिएगा, वरना पैसा डूब सकता है। हृदय संबंधित प्रॉब्लम, पेट से संबंधित प्रॉब्लम और जिनका रिसेंटली वेट गेन हुआ है, एक बार फुल बॉडी चेकअप करा लें। अब चलते हैं सिंह की तरफ। आपके लिए ग्रहण चौथे घर में हो रहा है, बहुत अच्छा नहीं रहेगा। सबसे पहले तो इसलिए क्योंकि ग्रहण आपके लग्न के स्वामी यानी कि सूर्य पर ही लग रहा है। लग्न के स्वामी पर ग्रहण लगता है और जब वह लग्न के स्वामी ही होते हैं तो आप समझ सकते हैं कि प्रॉब्लम्स होंगी। शारीरिक सेहत, मानसिक सेहत दोनों बिगड़ेंगी। डिसीजन मेकिंग बहुत गलत हो सकती है। आने वाले कुछ समय में आपके कुछ गलत निर्णय बहुत भारी पड़ेंगे। किसी प्रेशर के चलते कोई निर्णय लिया व्यक्तिगत ज़िंदगी में, प्रोफेशनल लाइफ में, बहुत लंबे समय तक उसका भुगतान करना पड़ेगा। इसलिए कुछ भी अभी आपको निर्णय लेना है तो बहुत सोच समझ के लें, सूझबूझ के साथ लें। लेकिन आपके डिसीजन मेकिंग की क्षमता भी थोड़ी कम रहेगी। इसलिए यदि आप देख रहे हैं राशिफल तो यही कहूँगा कि दिसंबर में अपनी ज़िंदगी का कोई बहुत बड़ा निर्णय लेने से बचें, क्योंकि वह लाभकारी नहीं होगा। घर में भी काफ़ी तनाव रहेगा, घर वालों की तबीयत बिगड़ सकती है, नोकझोंक रहेगी घर में, आर्ग्यूमेंट्स होंगे। प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई बुरी न्यूज़ आ सकती है, लॉस हो सकता है, एक्सीडेंट के भी योग हैं। आपके लिए ग्रहण थोड़ा नेगेटिव दिख रहा है। स्वाभाविक है कि क्योंकि लग्न के स्वामी इन्वॉल्व हैं तो थोड़ा बच के रहें। एक्सीडेंट वाली जो मैंने बात बताई है उसको थोड़ा सीरियस लें। जितना हो सकता है ड्राइविंग अवॉइड कीजिए, यातायात अवॉइड कीजिए। सेहत की बात करें तो चेस्ट संबंधित रोग, हृदय संबंधित रोग, कफ रोग थोड़ा तंग कर सकते हैं। अब चलते हैं कन्या की तरफ। आपके लिए ग्रहण तीसरे घर में हो रहा है। सबसे पहले यही बता रहा है भाई बहन से संबंध बिगड़ सकते हैं, कार्य क्षेत्र में बाधाएं आएंगी, क्योंकि दसवें घर से छठे में हो रहा है तो कुछ लीगल प्रॉब्लम भी आ सकती है कार्य क्षेत्र में। ऑफिस पॉलिटिक्स का शिकार बन सकते हैं। कुछ लोग जानबूझ के आपको तंग करेंगे कार्य क्षेत्र में। जैसा मैंने बताया भाई बहन से संबंध बिगड़ेंगे, आपकी कम्युनिकेशन भी थोड़ी ख़राब हो सकती है।
खराब इन द सेंस मिसकम्युनिकेशन बहुत होगा। जो बोलेंगे लोग समझेंगे नहीं, उसका गलत मतलब निकालेंगे, क्योंकि लाभ स्थान के स्वामी यहाँ पर हैं, लग्न के स्वामी के साथ होंगे तो कुछ ना कुछ लाभ आपको अचानक से भी मिल सकता है। लेकिन क्योंकि सूर्य भी होंगे जो बारहवें घर के स्वामी हैं, उनका यहाँ पर होना बता रहा है कि खर्चे भी अचानक से बढ़ सकते हैं, लेकिन बुरे खर्चे नहीं होंगे। अपने शौक पर, अपनी हॉबीज़ पर खर्चा करेंगे। आपके लिए मिला जुला दिख रहा है यह ग्रहण। अपनी कम्युनिकेशन पे ध्यान दीजिएगा, काफ़ी चीज़ें उससे सेटल हो जाएंगी। जो भी बोलना है बहुत स्पष्ट रूप से बोलिएगा। गले से संबंधित रोग, घुटनों से संबंधित रोग और जोड़ों से संबंधित रोग तंग कर सकते हैं। अब चलते हैं तुला यानी कि libra की तरफ। आपके लिए ग्रहण मिला जुला प्रभाव देगा। जहां प्रोफेशनल लाइफ में कुछ लाभ हो सकता है, वहीं व्यक्तिगत जिंदगी में प्रॉब्लम आएंगी। क्योंकि दसवें घर से पांचवें में होगा तो धन भाव है क्योंकि यह, तो कार्य क्षेत्र में लाभ हो सकता है। कार्य क्षेत्र के स्वामी, लाभ स्थान के स्वामी दोनों यहीं पे होंगे। ग्रहण लग रहा है इसलिए यह बता रहा है कि अचानक से लाभ हो सकता है। करियर में पॉजिटिव चेंज आ सकते हैं, बिजनेस में एक तरह का उछाल आ सकता है, अचानक से प्रॉफिट हो सकता है, प्रमोशन के चांसेस बन सकते हैं। लेकिन व्यक्तिगत ज़िंदगी पर इस ग्रहण का बुरा प्रभाव पड़ेगा। शादीशुदा ज़िंदगी में बहुत प्रॉब्लम्स आएंगी। जिनकी शादीशुदा ज़िंदगी ऑलरेडी प्रॉब्लम से गुजर रही है <clears throat> उनकी आ, जो शादीशुदा ज़िंदगी है वो काफ़ी और प्रॉब्लमेटिक हो सकती है। अचानक से मन में आएगा कि इस बंधन से निकल जाएं, डाइवोर्स तक बात पहुंच सकती है। आपकी लाइफ पार्टनर की सेहत भी अचानक से गिर सकती है। कुछ रिश्तेदारों से आपके झगड़े हो सकते हैं, बहस हो सकती है। मिला जुला प्रभाव दिख रहा है आपके लिए। व्यक्तिगत ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स आएंगी और प्रोफेशनल लाइफ ऊपर होगी, यही समझ लीजिए। सेहत के हिसाब से आंखों से संबंधित प्रॉब्लम, उल्टा सीधा खाना खाने के कारण प्रॉब्लम और हड्डियों से संबंधित प्रॉब्लम तंग करेगी। अब चलते हैं वृश्चिक की तरफ। आपके लिए ग्रहण मिला जुला रहेगा, थोड़ा अच्छा भी हो सकता है, स्पेशली प्रोफेशनल लाइफ में पैसे के हिसाब से अच्छा दिख रहा है। यह ग्रहण प्रोफेशनली बहुत अच्छा दिख रहा है आपके लिए। भाग्य स्थान के स्वामी, कार्य स्थान के स्वामी लग्न में है, कर्म धर्माधिपति योग बन रहा है। भले ही ग्रहण पड़ रहा है इन दोनों पर, लेकिन अपना प्रभाव देंगे। और क्योंकि केतु हैं तो आप काफ़ी सजग हो जाएंगे अपने करियर के प्रति, करियर की बारीकियों को समझने की कोशिश करेंगे, अपने करियर को आगे बढ़ाने की पूरी कोशिश करेंगे और उसमें आपको लाभ भी मिलेगा। अचानक से पैसा आ सकता है, अचानक से बहुत अच्छा जॉब ऑफर भी मिल सकता है, अचानक से बिजनेस में उछाल आ सकता है। पैसे के हिसाब से अच्छा दिख रहा है, लेकिन शादीशुदा ज़िंदगी में प्रॉब्लम आएगी।
रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आ सकती है। और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है आपकी सेहत। सेहत भी अचानक से बिगड़ सकती है, क्योंकि ये सब लग्न में ही हो रहा है तो फिजिकल हेल्थ ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो सकती है। और क्योंकि आपका लग्न एक जलीय तत्व की राशि है, इसलिए इम्यूनिटी आपकी थोड़ी और कम हो जाएगी। वैसे भी थोड़ी इम्यूनिटी कम होती है, फिजिकली स्ट्रांग होते हैं लेकिन इम्यूनिटी थोड़ी कम होती है वृश्चिक लग्न और राशि के जातक। कफ रोग आपको तंग कर सकते हैं, कोई इन्फेक्शन तंग कर सकता है, सर से संबंधित रोग तंग कर सकते हैं। ओवरऑल फिजिकल हेल्थ थोड़ी डाउन रहेगी। चलते हैं धनु की तरफ। आपके लिए ग्रहण बारहवें घर में हो रहा है। सबसे पहले तो सातवें घर के स्वामी यहाँ पर होंगे तो शादीशुदा ज़िंदगी में उतार चढ़ाव आएंगे। आपके अपने पार्टनर से बहुत वाद विवाद होंगे, लाइफ पार्टनर से या गर्लफ्रेंड से, बॉयफ्रेंड से, जो भी हैं, काफ़ी झगड़े होंगे, आर्ग्यूमेंट्स होंगे। फिजिकल कंपैटिबिलिटी की कमी रहेगी। आपके अपने पिताजी से भी काफ़ी वाद विवाद हो सकते हैं। भाग्य कहीं कहीं पर पूरा साथ छोड़ देगा। लंबी दूरी की यात्रा से आपको बचना है। धर्म के प्रति अरुचि हो सकती है, यानी कि धर्म की रुचि में कमी। धर्म की निंदा करने से बचें, वरना आप पर नेगेटिव असर पड़ेगा। एक अच्छी चीज़ है कि चंद्रमा यहाँ बैठकर विपरीत राजयोग बना रहे हैं, और क्योंकि ग्रहण नेगेटिव स्थान में है तो जैसा कि मैं हर बार बताता हूँ कि नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाता है, तो अचानक से आपको कुछ अच्छा रिजल्ट भी मिल सकता है। कई बिगड़े हुए काम आपके बन सकते हैं, कई काम जिनको लेकर आपने उम्मीद ही छोड़ दी थी अचानक से बन सकते हैं। करियर के प्रति काफ़ी अकस्मात अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं, मतलब कि अचानक से। लेकिन शादीशुदा ज़िंदगी उतार चढ़ाव भरी रहेगी, क्योंकि सातवें घर के स्वामी भी यहाँ पर बैठे हैं, इसीलिए सेहत की बात करें तो अस्पताल के चक्कर लग सकते हैं, अचानक से तबीयत बिगड़ सकती है, स्लीप डिसऑर्डर तंग करेंगे और पैरों से संबंधित रोग तंग करेंगे। अब चलते हैं कैप्रिकॉन यानी कि Makar Rashi की तरफ। आपके लिए ग्रहण ग्यारहवें स्थान में हो रहा है, संभवतः अच्छा फल देगा। ग्यारहवें स्थान में कोई नेगेटिव ग्रह, बुरा ग्रह, अशुभ ग्रह, नेगेटिव योग, ये सब भी अच्छा रिजल्ट देके जाते हैं। लाभ प्राप्ति होगी, इच्छा प्राप्ति होगी, इच्छा पूर्ति होगी, पैसा आएगा, अचानक से पैसा आ सकता है, कई अलग अलग सोर्सेज से पैसा आ सकता है। पैसा कमाने के लिए अगले एक डेढ़ महीने में काफ़ी कार्यरत रहेंगे और कमाएंगे भी, लेकिन कुछ गलत कार्य भी आप कर सकते हैं जानबूझकर पैसा कमाने के लिए। इस चीज़ का थोड़ा ध्यान देना है, वरना आने वाले समय में मुश्किल पड़ सकती है। बिजनेस में अचानक से उछाल आ सकता है, क्योंकि आठवें घर के स्वामी सूर्य यहाँ पर हैं, तो यह भी बता रहा है कि अकस्मात धन लाभ हो सकता है। आपने सोचा भी नहीं होगा कि यहाँ से पैसा आएगा या उस जगह से पैसा आएगा, वहाँ से पैसा आ सकता है, मतलब कि अनएक्सपेक्टेड सोर्सेज से। अच्छा दिख रहा है आपके लिए ग्रहण। जिनकी शादी की बात टल रही थी वो भी अचानक से बन सकती है।
हेल्थ की बात करें तो लोअर बॉडी में कुछ प्रॉब्लम आ सकती है। अब चलते हैं कुंभ की तरफ। आपके लिए ग्रहण मिला जुला रहेगा। दसवें घर में हो रहा है। करियर में एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी भी आपके सामने आ सकती है। वहीं दूसरी ओर करियर में कई बाधाएं भी उत्पन्न हो सकती हैं। जॉब चेंज के बारे में सोच रहे थे तो बहुत अच्छा, बहुत अच्छी कोई अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, लेकिन जहां काम करते हैं बहुत बाधाएं आएंगी। ईगो क्लैशेस होंगे। जो लोग साथ में काम करते हैं उनके साथ प्रॉब्लम होंगी। अपने सीनियर से वाद विवाद होंगे। आप पूरी अथॉरिटी रखना चाहेंगे लेकिन तब भी नहीं रख पाएंगे। आपके हर एक्शन को लोग क्वेश्चन करेंगे। तो मिला जुला प्रभाव रहने वाला है ग्रहण का। बिजनेस करते हैं तो तब भी समय अच्छा दिख रहा है, लेकिन जॉब करते हैं तो थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। थोड़ा अनिश्चितता भरा समय दिख रहा है जॉब के हिसाब से। शेयर मार्केट आदि से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो रिस्क नहीं लेना अगले एक महीने तक। नई पार्टनरशिप भी स्टार्ट करने के लिए अच्छा समय नहीं रहेगा। कोई लीगल केस चल रहा था तो वह थोड़ा तनाव देगा। घर में भी थोड़ा तनाव का माहौल रह सकता है। सेहत की बात करें तो लोअर बैक में दर्द रहेगी, चेस्ट संबंधित रोग तंग करेंगे, हृदय संबंधित रोग तंग कर सकते हैं। चलते हैं मीन की तरफ। आपके लिए ग्रहण नाइन्थ हाउस में हो रहा है, मिला जुला प्रभाव रहेगा। जॉब करते हैं तो थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन तब भी भाग्य अचानक से बदल सकता है, क्योंकि पांचवें घर के स्वामी यहाँ पर बैठे हैं, यानी कि चंद्रमा। एक राजयोग बना रहे हैं, क्योंकि एक त्रिकोण स्थान का स्वामी दूसरे त्रिकोण में आ रहे हैं। कोई लीगल केस चल रहा था तो थोड़ा पॉजिटिव रिजल्ट आ सकता है, पॉजिटिव डायरेक्शन मिल सकती है। अचानक से स्थितियां बदलेंगी आपके लिए। एक डेढ़ महीना आपके बिजनेस में, यदि बिजनेस करते हैं तो पूरी जान डाल दीजिए, पूरे एफर्ट्स डाल दीजिए। बहुत मेहनत करने वाला समय है, क्योंकि इस समय यदि आपने मेहनत कर ली तो यकीन मानिए कि आपको बहुत मुनाफा होगा आने वाले समय में। कुछ ऐसा भी कर सकते हैं कि ज़िंदगी भर बैठकर खाएंगे, उसका योग भी बन रहा है। तो मेहनत बहुत करनी है बिजनेस में। एक चीज़ कहूँगा कि आने वाले एक डेढ़ महीने में धर्म का सहारा लीजिए, धार्मिक बनिए, मेडिटेशन कीजिए, मंत्र जाप कीजिए, साधना कीजिए, हवन आदि कीजिए, करवाइए। आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। भाग्य पूरा साथ देना शुरू कर देगा, क्योंकि भाग्य स्थान में हो रहा है ये योग, और क्योंकि वह धर्म स्थान भी है तो थोड़े धार्मिक बनिए, नहीं है तो भी थोड़ा कोशिश कीजिए बनने की, आपको बहुत साथ मिलेगा। विश्वास थोड़ा दिखाएंगे भगवान में तो भगवान आपका बहुत साथ देगा। कई आपके बिगड़े हुए काम बन सकते हैं। हेल्थ की बात करें तो घुटनों से संबंधित, गले से संबंधित, जोड़ों से संबंधित रोग तंग करेंगे। अब उपाय की बात कर लेते हैं। घर में गंगा जल का छिड़काव करें ग्रहण वाले दिन। दान करना है आपको गुड़, सरसों के तेल, तिल के तेल और चावल का। घर में शिव सहस्त्र नाम का पाठ करें। शिव सहस्त्र नाम का पाठ नहीं कर सकते क्योंकि संस्कृत में होता है, तो उसको तेज़ वॉल्यूम में अपनी फ़ोन में चलाएं या लैपटॉप में चलाएं। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।